जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, गिवन 15 कोट ए is equal to में 8, यानी यहाँ पर मुझे दे रखा है कि भाई 15 जो कोट है मेरे पास में ए is equal to मेरे पास में 8 है। क्या मैं इस कोट ए को मैं इधर रखूं और इधर 15 से डिवाइड कर दूं और इधर 15 से भी डिवाइड कर दूं, दोनों तरफ डिवाइड करूंगा तो ये 15 कट जाएगा, तो इसका मतलब 8 बाय में 15 आ जाएगा। नहीं तो सीधे से कह सकते हैं कि अब इस 15 को हम इधर भेज देंगे तो ये 8 बाय 15 हो जाएगा। अब ये कोट है तो कोट में मेरे पास ये क्या होता है, बेस, और ये मेरे पास परपेंडिकुलर है। बेस का मतलब क्या होता है, आधार, और ये मेरे पास क्या होता है, आपका लंब होता है। एग्जामिनर ने मुझसे पूछा है, यहाँ पर क्या पूछा है उसने मुझसे, मुझसे पूछा है आपसे साइन, एक तो ए की वैल्यू पूछी हुई है, और ये मुझे पता है परपेंडिकुलर अपॉन में क्या होता है मेरे पास में हाइपोटेनस, यानी कि लंब बटे में कर्ण, और दूसरा मुझसे पूछा हुआ है सेक, सेक ए, तो सेक ए क्या होता है मेरे पास में हाइपोटेनस अपॉन में बेस, यानी कि कर्ण अपॉन में आधार, ये मुझसे पूछा हुआ है। तो अब इसे सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, फिर एक ट्रायंगल की मदद लेंगे। एक ट्रायंगल मैंने क्रिएट किया इस तरह से, इसको मैंने मान लिया कि मेरे पास में क्या दे रखा है आपका, इसको मैंने मान लिया कि ये मेरे पास में ए है, ये मेरे पास बी है, ये सी है। आप किसी को मान मान सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये मेरे पास क्या 90 डिग्री है। अब मुझे इसमें दे रखा है कोट ए, कोट ए क्या होता है मेरा बेस अपॉन में परपेंडिकुलर, यानी परपेंडिकुलर कितना मेरे पास में आपका 15 हो जाएगा, और मेरे पास बेस कितना हो जाएगा मेरे पास में 8 हो जाएगा। तो मुझे ये वाली साइड निकालनी पड़ेगी क्योंकि इसमें साइन है, मुझे हाइपोटेनस भी चाहिए। तो मैं क्या यूज करूंगा, बाय पाइथागोरस थ्योरम यूज करूंगा, बाय पाइथा। तो पाइथागोरस थ्योरम कहती है कि परपेंडिकुलर का आप स्क्वायर करिए प्लस में आप बेस का स्क्वायर करें, तो बराबर में अगर उन दोनों को जोड़ेंगे तो हाइपोटेनस के स्क्वायर के बराबर आएगा। ये मेरे पास 15 है, मैंने 15 का स्क्वायर किया, ये मेरे पास बेस है, मैंने बेस का स्क्वायर किया यानी 8 का स्क्वायर किया, ये इक्वल टू में हाइपोटेनस का स्क्वायर हो जाएगा। तो ये 15 15 कितना 225, और ये अट्ठू अट्ठे मेरे पास में चौंसठ हो जाएगा। ये मेरे पास में एच का स्क्वायर हो जाएगा। इसको जोड़ूंगा तो 9 और ये मेरे पास में 8 और ये 2, इक्वल टू में मेरे पास क्या आ जाएगा एच का स्क्वायर। यहाँ से एच इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये उधर चल जाएगा रूट, तो ये रूट हो जाएगा 289, और ये एच इक्वल टू कितना होता है, इसको तोड़ लीजिए, 17 इंटू में 17 में टूट जाएगा आपका। तो यानी कि एच की जो वैल्यू आ जाएगी वो आपकी 17 आ जाएगी। क्या आ जाएगी आपकी 17 आ जाएगी। यानी कि ये मेरे को साइड मिल गई, ये कितनी साइड है मेरे पास में आपकी, ये 17 है। अब मुझे ये साइड मिल गई, तो अब मुझे क्या निकालना है, क्वेश्चन के आंसर निकालना है। पहला मुझसे ये पूछा था, दूसरा मैं इससे ये पूछा था। तो साइन ए क्या है मेरे पास में, एंगल तो मेरे पास ये होगा यानी थीटा, तो P bye में H, तो यानी कि ये 15 अपॉन में कितना आ जाएगा मेरे पास में आपका 17। ये मेरा इसका पहला आंसर होगा आपका। फिर पूछा मेरे से हाइपोटेनस अपॉन में बेस, तो हाइपोटेनस कितना मेरा 17 अपॉन में बेस कितना मेरे पास में आपका 8, ये मेरा इसका करेक्ट आंसर होगा। यही मुझसे पूछा था साइन ए और सेक ए। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।